पॉलिवूड कैफे आज explain कर रहा है कि हॉलिवूड मुवी जिसमें 16 साल की एक बिजनस्मैन की लड़की अपने फादर के साथ बिजनस ट्रिप पे जाती है और वहाँ पर कॉर्पोरेट वर्ल्ड की गंदी हकीकत को देखके और अपने फादर की सच्चाई जानके वो हैरान ह हो जाती है मुवी की सुरुवात में हम देखते हैं कि 16 साल की एक लड़की ली अपने फादर के साथ बिजनस ट्रिप पे आई हैं ली के फादर एक मल्टिनेशनल कंपनी के सीओ है आज उनको एक बहुत बड़ी डील मिलने वाली है वो अपने फादर से पूछती है कि क्या क discipline और strict रहूंगी उसके dad कहते हैं कि मैं जानता हूं तुम यहीं पे रहो तो ली कहती है कि नहीं मैं तो किसी drug dealer के साथ में भाग जाऊंगी आपको अच्छा लगेगा क्या तो ली के father कहते हैं कि मैं कैसा लग रहा हूं तो ली कहती है कि आप बहुत अच्छे लग रहे हो और और वो उटकर अपने डैड की सर्ट को थोड़ा ठीक करती हैं और कहती हैं कि अब सही लग रहे हो डैड पूसता है कि क्या मुझे टाई पहननी चाहिए तो ली कहती है कि नहीं आपको टाई पहनने की जरुरत नहीं है ली के फादर ली को हग करके अपनी डील को फाइनलाइस क करने के लिए निकलते हैं तो ली उनको गुड लग कहती है डैड के जाने के बाद मैं ली के पास कुछ करने को नहीं होता है तो वो अपने फादर के कपड़े ठीक करने लग जाती है ली थोड़ा रेस्ट करने के बाद मैं शौवर लेती है और कमफर्टेबल क्लोथ में वो lift से उपर जा रही थी तभी lift के अंदर एक handsome middle age man आता है जो lift का अपने floor का button दबाता है और unintentionally Lee को touch कर देता है ली मस्ती में अपनी bubble gum चबा रही थी पर वो आदमी अपनी phone से नजरे अटा के ली के charming look की तरफ देख रहा था ली typical teenager की तरफ bubble gum से play कर रही थी लेकिन इस आदमी की नजर ली के चेहरे से हट ही नहीं रही थी और वो बार बार ली को देख रहा था अब इस आदमी का floor आ जाता है तो वो lift के बाहर चला जाता है जैसे ही आदमी lift के बाहर जाता है वापस से ली को देखने लगता है लेकिन तभी lift का दरवाजा बंद हो जाता है अब ली वापस से अपने रूम में आ जाती हैं तो वो देखती हैं कि उसके डैड वापस आ चुके हैं उसके डैड पूछते हैं कि तुम कहां गई थी तो ली बताती हैं कि वो वाटर बोटल्स लेने के लिए गई थी तो उसके डेट कहते हैं कि कम से कम मुझे बताना चाहिए था मैंने तुम्हें मुझे बाहर निकलने के लिए मना किया था तुम कहीं भी जाओगी तुम मुझे बता के जाओगी ये अपने बीच में agreement है और वो थोड़े गुस्से में बोलते हैं कि तुम अपने आपको क्या समझती हो। ली चुपचाप I am sorry बोल देती हैं। ली के फादर का गुस्सा सांथ होता हैं तो वो ली को अपने पास बुलाते हैं और उसको हग करते हैं और कहते हैं कि मुझे तुमारी बहुत चिंता होती हैं इसलिए ये सब मैं तुम्हें बोलता रहता हूं तुमारे अलाव मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। ली भी इस बात को समझती हैं। ली के फादर बताते हैं कि होटल मैनेजमेंट में डिनर रखा है हम दोनों को तयार होके कॉर्परेट डिनर के लिए निकलना च साथ में घुल मिल सके। ली अपने डैड को पूचती हैं कि कि आपकी मीटिंग कैसी रही और आपको क्या लगता है क्या आपको वो कॉंट्रेक्ट मिल जाएगा क्या। लेकिन उसके डैड उसकी इस बात का जवाब नहीं देते हुए। ली के एक कॉर्पोरेट ड्रेस की का साफी परसंसा करते हैं और कहते हैं कि तुम बहुत खुबसूरत लग रही हो। तुम सच में ही बहुत खुबसूरत हो। तुम मेरी बेटी जो हो। वो ली को कहते हैं कि चलो डिनर टेबल पर नीचे चलते हैं और उन Lochों से अब उन्ट्रेक्ट लेकर ही वापस आएंगगो ली कहती है कि हाँ डेड ली के डेड ली को डिनर पार्टी में ले जाते हैं ली देखती हैं कि उसके फादर एक आदमी क्रिश्टीन से हाथ मिला रहे होते हैं और वो ली को क्रिश्टीन से इंट्रोड्यूस करते हैं और कहते हैं कि ये मेरी डॉटर है और ली को कहते हैं कि ये क्रिश्टीन है ये हमारा पर्चेजिंग मैनेजर है ली अल्रेडी इस आदमी से लिफ्ट में मिल चुकी थी ली के फादर क्रिश्टीन को कहते हैं कि एक मिनट है क्या तुमारे पास मुझे तुमसे बात करनी है ली के फादर ली को किस करते हुए वहां से जाने लगते हैं तो तो वो देखती हैं कि उसके फादर एक कोने में जाके पर्चेजिंग मेनेजर क्रिश्टीन से बात कर रहे होते हैं और ऐसा लग रहा था कि उनके बीच में कोई आर्ग्यूमेंट हो रहा हैं ये सब ली को बड़ा अजीब लगता हैं तो वो अपने फादर के पास आती हैं क्य क्योंकि इस कॉनवरजेशन के बाद में ली के फादर काफी सैड हो गए थे तो ली अपने डेट के पास आकर पूस्ती हैं कि क्या हुआ डेट क्या मैं आपकी कोई हेल्प कर सकती हूं क्या तो वो कहते हैं कि तुम क्या हेल्प कर सकती हैं ली के डेट सार्केस्टिकली कहते ह कि क्या तुम मुझे वो कॉंट्रेक्ट दिला सकती हो क्या अगर दिला सकती हो तो दिला दो और वो वहाँ से चले जाते हैं सब के सामने डाटने की वजह से ली अब रोने लग जाती है और रोते रोते होटल के टैरिस पे पहुंसती है जहां पर वो देखती हैं कि वही purchasing manager क्रिश्टीन बैटा है तो क्रिश्टीन कहता है कि hello क्या तुम्हें Oslo City पसंद आई क्या तो ली अपने आसू पोस्ते हुए कहती है नहीं जादा कुछ खास तो पसंद नहीं आई तो क्रिश्टीन पूस्ता है कि Copenhagen से तो battery है न तो ली कहती है कि Copenhagen भी मैं तो कभी गई नहीं और वो थोड़ा मुस्कुरा देती है तो क्रिश्टीन उटकर cigarette पीता हुआ ली के पास में आता है और अपने गले से मफलर निकाल के ली के गले में लपेट देता है और वो कहता है कि ठंड बहुत जादा है ली भी इस बात पे कुछ नहीं कहती है क्रिश्टीन ली को पूचता है कि तुम कहां रहती हो तो ली कहती है कि डैड की traveling की वज़े से हम हर जगा रहते हैं लेकिन हम सुरुवात में Switzerland में रहते थे फिर हम डैड की जॉब की वज़े से अलग-अलग सहरों में रहे हैं जादा तर टाइम मैंने न्यूजिलेंड में काटा है जहां से मेरे डैड बिलॉंग करते हैं क्रिश्टीन कहता है कि हमेशा travel करती हो lonely feel नहीं होता है क्या तुम ली थोड़ा सोच के कहती है कि नहीं वो कहती है कि traveling की वज़े से अलग-अलग interesting लोगों से मिलते हैं इसलिए lonely तो feel नहीं होता क्रिश्टीन को ली का ये जवाब काफी पसंद आया क्रिश्टीन ही वो आदमी था जो ली के father को ये deal दे सकता था क्योंकि वो ही दूसरी company के side से purchasing manager था जो उसके father को contract दे सकता था ली अपने गले से क्रिश्टीन का मफलर हटाती है और उसको देते हुए कहती है कि अब मुझे जाना चाहिए मेरे father मुझे ढून रहे हो और ली वहाँ से चली जाती है अब देखते हैं कि यहाँ पर एक corporate meeting चल रही होती है जिसमें ली के father purchasing manager क्रिश्टीन से कहते हैं कि deal उसको दे दो वो एक बहतर quality की carpet कम price में देने को तयार है लेकिन क्रिश्टीन ये कहता है कि तुमें price थोड़ा low करना पड़ेगा तभी जाके मैं तुमें ये contract दे सकता हूँ ली के father के explanation में क्रिश्टीन का कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं होता है और वो बार-बार ली की तरफ ही देता है ली meeting में बैठी-बैठी अपने hand band से खेल रही होती है लेकिन वो इस meeting में बैठी-बैठी काफी nervous हो रही थी क्योंकि उसके पास में क्रिश्टीन बैठा था और क्रिश्टीन के इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे थे क्रिश्टीन अपना हाथ ली के पास लाता है और उसको inappropriately touch करने की कोसिस करता है surprisingly ली भी इस चीज को रजिस्ट नहीं कर पा रही थी लेकिन ली को ये सब थोड़ा weird लगा तो अपने पैर को हटा कर क्रिश्टीन की तरफ देखते हुए पानी का ग्लास ही थी है ली के फादर ये सब देखके हलका सा मुस्कुरा देते हैं ली को ये बात कुछ समझ में नहीं आते corporate meeting के बाद में ली अपने फादर के साथ होटल के बाहर जाते है होटल के बाहर ली अपने फादर से पूस्ती है कि क्रिश्टीन थोड़ा weird है न क्या आपको ऐसा नहीं लगता है उसके फादर केते हैं कि weird कैसे है बताओ उसके फादर केते हैं कि corporate के लोग ऐसे ही frank होते है वो बहुत जल्दी लोगों से दोस्ती कर लेते हैं वो ली को फिर से अपने साथ होटल में ले जाने वाले होते हैं तो ली केती हैं कि मैं होटल room में चली जाती हूँ लेकिन उसके डैड उसकी मरजी के बिना उसको वापस वहाँ पर ले जाते हैं डिनर के बाद में यहाँ पे सब लोग ड्रिंक करते हैं और पार्टी करने लग जाते हैं क्रिश्टीन ली को अपने साथ डांस करने के लिए कहता है और वो ली के साथ डांस करने लगता है ली पहले तो हिचकिचाती हैं लेकिन थोड़ी दिर बाद में वो क्रिश्टीन के साथ थोड़ी कमफर्टेबल हो जाती है डांस करते करते ली देखती हैं कि उसके फादर किसी औरत के साथ इंजॉय कर रहे हैं तो वो अपने फादर को डांस करने के लिए बुलाती हैं तो उसके फादर मना कर देते हैं जो ली को बड़ा अजीब लगता है अब क्रिश्टीन ली को धीरे धीरे पाटी की दूसरी तरफ ले जा रहा था ली बार-बार अपने फादर की तरफ देखती है क्योंकि उसको समझ नहीं आ रहा कि उसके फादर अभी उसको टोक क्यों नहीं रहे लेकिन वो फिर भी क्रिश्टीन के साथ डांस करने लग जाती है डांस करते करते ली और क्रिश्टीन की नज़दी कियां काफी बढ़ जाती है अब ली भी क्रिष्टीन से थोड़ा attracted feel करने लग और थोड़ा open up हो जाती है। वो देखती हैं कि उसके फादर सामने खड़े हैं और वो अपनी ही मस्ती में हैं लेकिन उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं ये ली को बड़ी अजीब सी चीज लगती है। क्योंकि ली ने अपने फादर का ऐसा behavior पहले कभी नहीं देखा कि वो उसको इतना freedom दे। अब क्रिष्टीन ली के काफी close आजाता है और उसको dance करते करते ही किस करने लगता है। ली फिर से अपने डैड की तरफ देखती हैं डैड भी उसकी तरफ देखते हैं लेकिन ये सब देखके ली के डैड वहां से चुप चाप निकल जाते हैं। ऐसा लग रहा था कि ली के डैड जान बूच कर जाते थे कि वो क्रिष्टीन के close हो जाए। ली को अपने डैड का ये behavior को समझ में नहीं आया। तो क्रिष्टीन उसका द्यान बठकाता हैं और कहता हैं कि यहां से बाहर चले क्यां। क्रिष्टीन ली को अपने कमरे में ले जाता हैं और ड्रिंक करने के लिए ली को वोड का देता हैं। ली विन्डो पे खड़ी वोड का ड्रिंक कर रही होती हैं और उसकी सांसे तेजी से चल रही थोड़ी देर बाद में कृष्टीन ली के पीछे आता है और उसको नेक पर किस करने लग जाता है उसके बाद में ली और कृष्टीन यहाँ पे इंटिमेट होते हैं इंटिमेट होने के बाद में क्रिश्टीन वहाँ से चला जाता है और ली अकेली ही बैटी रह जती है ली को कुछ समझ में नहीं आया कि ये बिना बात किये ही कहां पे चला गया है ली वापस से party hall में जाती हैं जहां पर अभी भी लोग party कर रहे होते हैं ली party में अपने dad को धूंदती हैं थोड़ी देर धूंदने के बाद में ली अपने dad को देखती हैं जो क्रिष्टीन से बात कर रहे थे और अब क्रिष्टीन और उसके डैड काफी खुश लग रहे थे जो की थोड़ी देर पहले आर्ग्यूमेंट पे उतर आये थे अभी ये दोनों मिलके किसी चीज का जैसे सैलिब्रेशन कर रहे हो ली कुछ सोचने लग जाती हैं और उसको समझ में आ जाता हैं कि मेरे फादर को कॉंट्रेक्ट मिल गया है लेकिन वो इस बात पे कन्फ्यूज हो जाती हैं कि कैसे मेरे और क्रिष्टीन के रोमांटिक होने के बाद में मेरे फादर को अचानक से डील मिल गई है किसी के धक्के से कृिष्टीन अपने विचारों से बाहार नि furnish a और अपने फादर के पास गई और इन लोगों के celebration के बीच में जाकर अपने लिए भी एक wine का glass लिया Lee के Father Lee को कान में बताते हैं कि उनको deal मिल गई है इसलिए वो celebrate कर रहे हैं जिसका अनुमान Lee ने already लगा लिया था लेकिन वो देखती हैं कि क्रिष्टीन उसे नजरे चुरा रहा है क्रिष्टीन उसकी तरफ देख भी नहीं रहा Lee के Father सबको cheer up कर रहे थे तो Lee भी बीच में अपने फादर के साथ cheer करने लग जाती है और कहती हैं कि great work dad जो उसके dad को बड़ा अखरता है और वो Lee को कहते हैं कि तुमने बहुत drink कर ली है तो Lee कहती हैं कि अभी तो मैंने एक घूट भी नहीं पिया और वो अपने फादर को जटक के क्रिश्टीन के पास जाती है और सब के सामने क्रिश्टीन को किस करने लग जाती है तो Lee के dad क्रिश्टीन से Lee को अलग करते हैं और क्रिश्टीन भी खड़ा खड़ा देख रहा होता है तो ली अपने फादर से हाथ छुडा के वहाँ से बाहर चली जाती है तो ली के फादर सबको excuse कहके अपनी बेटी के पीछे जाते हैं ली बाहर जाके taxi के लिए हाथ हिलाती है तो उसके फादर पीछे से दोड़ते हुए आते हैं और अपना कोट अपनी बेटी को पहनाने लगते हैं तो इस बात पे ली रोने लग जाती हैं तो उसके डैड उसको कामडाउन करने की कोसिस करते हैं ली को समझ में आ गया था कि उसके फादर ने जान बूझ कर उसको अननेसेसरी फ्रिडम दिया था और क्रिश्टीन से डील पाने के लिए उसका यूज किया और अब यहाँ पे अपना पन जता रहे हैं और कह रहे हैं कि कल तक सब ठीक हो जाएगा क्रिश्टीन ने भी उसका अननेसेसरी फाइदा उठाया इंटिमेट होने के बाद में क्रिश्टीन उससे बात भी नहीं कर रहा था ऐसा लग रहा था कि जैसे वो सिर्फ उसके साथ फिजिकल ही होना चाता था जबकि ली पूरी तरह से emotionally involved हो गई उसको बहुत बूरी तरह स का ट्रस्ट ब्रेक हो गया था तो ली के फादर कहते हैं कि तुमारे अलावा मेरी जिंदगी में कोई भी नहीं है प्लीज तुम रुक जाओ ली को ये बात सुनके रोना आया लेकिन वो फिर भी टैक्सी में बैठ जाती हैं क्योंकि उसके फादर ने उसका ट्रस्ट पूरी की रहती हैं एक फादर ने फाइनेंशल गेन के लिए अपनी डॉटर का विस्वास तोड़ा ली के लिए तो ये दोहरी चोड थी क्योंकि उसके फादर के साथ साथ उसके पहले प्यार क्रिश्टीन ने भी उसके साथ विस्वास घात किया और इसी के साथ ये emotional movie end हो जाती है वीडियो को लाइक थी थी फोर वाचिंग